मतलब मैं सेब उतारनी ज्यादा था सेब उतारनी सुभा मतलब नावशे से टाट होता है शाम के शेभए लगता आपके दिन के पैसे बढ़ने लगा ? किते होगने लगे ? मतलब फिर पांशे पांशे लेकर साड़े पांशे स्वाधो गर पे मोबाइल नहीं था हम वहां पर वो खिड़की उपर माते हैं पेंट फिर वाल पुटी हो गई पेंडिका काम करता है सुबाइल दो बातीन बजे शाथ से बारा रात को पढ़ाई थी और फिर सुबादीन बजे से लेकर आठ बजे तर यह रूटीन चलता था था तीन से अट क्या करते हैं लब पढ़ाई तो सोते तीन कटाते हैं हां सोता में इतना है रोज रोज मत्वेसी ट्रगल थी परना तो पढ़ाई छोड़नी पड़ती है कित्ते साल तक रोज ती मुटा से यहीं मदब यहीं 10-12 साल ही रहा है तुम इससे भी बड़ा कुछ बनाओगे तुमने मेरे से अधा इस्टरगल देखे है लाइप मैंने कुछ नहीं देखा यह जो वीडियो है ना यह हिला देगा लोग क जैहन मेरा नाम है अलख पांडे और आज मेरे साथ है एक बहुत ही बहतरीं कहाणी नीए 2023 में 601 नंबर लाने वाले कश्मीर के श्रीनगर में पुलवामाज के ऐक गाउं से ओमर की कहाणी एक बहुत ही प्रेजड़ना धारक पहानी है और हम सबको कहानी सुननी चाहिए डीटेल में उमर से बातचीत करेंगे और मुझे लगता है कि हर एक भारतिय को ये कहाणी आज बहुत करने वाली है इसलिए उमर हमारे साथ यहां बैठे हैं उमर जैसे बच्चों पे हमें फक्र है और उमर जैसे बच्चों के लिए फिजिक्स वाला प्लैटफॉर्म काम करता है उमर हमारे साथ यकीन बैच से जुड़े थे और 2.0 से और उसी बैच के चलते हम उमर को जानते हैं तो उमर सबस बाहर आए और वो इंटर्व्यूस टीम ने देखें और टीम ने मुझको बताया कि ऐसा करके बच्चा है उमर पेंटिंग में कुछ काम करता है और नीट में सेलेक्ट हुआ है मैंने एक भी इंटर्व्यू नहीं देखा है क्योंकि मैं चाहता हूं कि एकदम जीरो से आपकी कह है मैं हो फांच मेंबर है अप एक गाहो में हो पुलवा मा के पास जागी गामा जो साथ कीलो मीटर दूर है १ार परिवार में मता पिता है यह देखने और शजरस है old तो करते हैं उस ने त्वेवटी तक कया है फिर छोड़ा है तो आपसे एक ही साल चूटा है एक साल बढ़ा है आपसे बढ़ा है और 12 तक पढ़ाई कि उसके बाद से मजदूरी का मतलब मिक्सर के पीछे का नस्ट्रक्शन का काम चार रहा होता किसी बिल्डिंग में वही काम बढ़ा हो बच्पन के बारे में बताओ कि कैसा था बच्पन गाउं में अब अब मतलब 10-15 मिनट गर से लगती थी वह शकूल जाने में और फिर मतलब थोड़ कला से मुझे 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 करना पड़ा पापा मतलब मेरे मुझे थोड़ा एज बहुत ज्यादा है मुझे 75 के ऊपर है और यहीं से ट्रगल चला मुझे तक तो जब आप अ करते हैं तब पाप तभी मस्दूरी करते हैं यह थी कि ममी घर समालते हैं डीक थार्ड क्लास में यह तब बड़े बाई मंद उस समयं पड़ते ते जो परहांचे ते खुद आपने में खर्चे के लिए थे निजसा पर चला है है तत अग तक एफ़र तक तक थी श्यांत तो मतलब सवकुल में काम ही जाता था उसमें उतने मांश्टर कोश्टे नहीं है मलब सवकूल क्यों नहीं आते गौवर्मेट सवकूल में फिर मलब तैंथ तक यही बात रही और फिर एलेंध ट्वेल्ट म अधिम अधिकल पकड़ा सबजेक्ट पीछे चलते हैं अराम से तोडने और कंची करने मलब उन तरक्तु को कांची करना होता था तो यह आप सुभा से शिबू करते थे और शे बजे तक चलता था कितना सेब काटते थे लब जितना एक बंदा कर सकता है कितना होता था दिन दिनका 500 होता था इतने सेफ काते थे उसके हिएा और चुछे परम경 आप आप एप हाटते थे लोगी आप को सिंप अजाते तो घर पर के हैता तो अझाल करता cumpl करते था अपर पाधन हो अइस तेनों पड़े लग परहते हैं आपक पेडाः करते ते मैं पढ़ाई का टाइम आता था मतलब पर्टिकुलरी छे बजे से में फारेग होता था फिर साथ बजे से में स्टार्ट करता था बारा बजे तक और फिर सुबा तीन बजे उठता था आठ बजे तक करता था सुबा तीन बजे साथ से बारा रात को पढ़ाई और फिर सुबा किते साल तक रोज तीन गंटा सो यहीं मदब यहीं दस बारा साल ही रहा कि सरदर्द आंखों में जला है कभी मेडिकल इशू नहीं आया तीन गंटा रोज हो रहे हैं मेडिकल इशू नहीं गरीबी थी करना था वरना पड़ाई छोड़नी थी कि स्कूल का फीस तो तो नारमली था मतलब गुवर्मेंट स्कूल में काम ही होता है कि पीस होती है अलब पूरे साल का 800 आथा था पर आपको तीनों लोग की फीस देनी होती है नहीं मतलब बाई मेरा खुद भी मुदूरी करता था वो अपना खुद चलाता था बेहन के लिए और बाप से चलता था कि मेरी कमाई इसे और बाप की चलता था तो घर आप और अपना अपना है नहीं बिलकुल नहीं तो आप लोको पढ़ाने के बारे में उसने मतलब एक उसके दिलमें मतलब शोक था मैं अपने बज्चे को डाक्टर मना हां कबसे मदा बजपन से बजपन से था थर्ड अपना फो अब पहले मुझे था माई आएस का अच्छा तो पहले कि उता अभी हो सकता है अभी है ना में बड़ा पलान है यह यह काहनी कैसे आई आएस मतलब हमारे गाहों में एक हैं केस मा कालिफाइक है माई तरहले हैं आपने कश्मीर शुपया अट्रेस्टिक में वापकी गाहों से आपको बड़ा इंस्पार तो थर्ड से लेके टेंथ क्लास तक सुबह नौ से शाम के साथ तर्शेव पर्टिक्योलर महीने में होता था मलब स्टेमर से स्टार्ट होता था मलब कभी गुड़ाई करनी होती है माल पे टू को दरखत होते थे मलब शेव के नीचे गास आता था उनको काटता था यह सी दियन करके थे कभी मिक्सर के पीछे जाता था मालब बिल्टिंग बना जैव को मलब बेस बनाते है ना बेस मालब कुन को हम कहते हैं सिमेंट उसमें में में डालना था वो काहां भी करता था था थर्ड क्लास था थर्ड क्लास में एक चीज और पूछ हूंगा कि हाँ को सुनने में इस ट्रगल लग रहा है क्या उस गाउं में यह चीज नॉर्मल है नहीं नॉर्मल नहीं है मैं गरीब खांदार से तालुक रखता हूं आप जैसे ब में पढ़ा है और ये हैं अंडरीज पर मतलब कम कर रहे हो इसक्रा महाँ पर मतलब कम कर रहे हैं पर नहीं होता है यहां काम करते थे वो लोह कैसे घ्र cognitive हम बहुर बहुत को क्ड़ए जने करते के थी मुथ वापने गाम क princip छुई कर्फे देने नो हम पाता पन और पढ़ा है पड़ाने वाला कॉं था पड़ाने वाले मतलब अब जो बाड़ी बहने वो पड़ा थी थी उसने मझा में लो किया है है ये वह बहुत बड़ी यह मतलब उसकी एज 23 होगी आप होगे अठरा हां आपसे लगब तो वह हमेशा आप से उपकर रहती है यह चला घर के हाला कुछ सुद्रे आपके दिन के पैसे बढ़ने लगे हाँ कितने होगने लगे अलब फिर पांसे पांसोशे लेकर साड़ी पांसो कि साथ साल में बड़ा नहीं बड़ा फिर क्या हुआ फिर मतलब जब अलेवंत हुआ फिर मैं कोई कोजिंग नश्चूट जाइन करोगा फिर मैंने मतलब डेर्ट महीने मजदूरी की मैंने 15000 कमाई और जब मैं कोजिंग नश्चूट गया तो वहां पर फीस था मैंने उन लोगों को बोला मतलब अब घर से बहुत दूर है बार गर से बहुत प्लमाइड डिश्टिक्स साथ किलोमेटर दूर सा कैसे जाते रोज मैं मतलब दो तीन दिन गया गाड़ी से किराया भी नहीं थी फिर मैंने उन लोग को बोला मतलब आप फेस माफ करो थोड़ रिलेक्जेशन दो उन्होंने बोला मतलब हमारे पास हम नहीं कर सकते थे फिर बाज अवकात कभी कुबार किराय भी नहीं होती थी पाई दर जाना पड़ता साथ किलोमेटर फिर मैंने छोड़ दिया इस वीज मजदूरी भी निकर पारे पैसा ही बंद हो गया पैसा ही ना पर किया आपने लोग किसी बच्चे कंटिव नहीं देखा कश्मीर से मौसिन को मेरे आप मोबायल नहीं था मिरे नहीं मॉबायल यहाँ फिर लास्ट के दिन में अब जो मैने टुवेल्स खातम किया उसी के दुरा अधर पर मोबायल नहीं था चोटा वाला फोन का नहीं तो 11 में कोचिंग है और किते दिन गए माँ चार-पांच दिन फीज दिया था कुछ ना कुछ नहीं उन्हें मतलब रिलेक्जेशनी नहीं कि तो मेरे बोला मेरे पास इतने रिसोर्च भी नहीं है पैदल जाना किराय भी नहीं थी ऐसे बच्छों के लिए कोई स्कॉलर्शिप नहीं है नहीं सुकालशिप नहीं है गुवर्मेंट कभी गुबार देती हैं तेंथ में मेरे पास 500 में होते हैं मेरे थे 395 जब मैं आया उसमें 400 तो करी-करी 80 परसंट नहीं है और आपको कहीं से कोई मदद नहीं मिल रही है हां वहां पर ऐसा सिटम नहीं है और फिर मतलब सीराल खमें में मिने खुद पढ़ा उसमें मुझे 425 आया 500 में और 12 तो में 480 आया कोचिंग छोड़ दी मожет नाहीं मुझ Bowlी में करता था अलब पापफ अलब मतलिमें तो यस ए When optimal पाले करता था अब यह नहीं जाता था और आपने आप सोज में आ रही है तो समझ आजी थी कमिश्टरी के लिए मंदब कुछ मादद लियना बड़ा थोड़ा रेफ्रेंस उगा किया रिपरेंस मेरे पास थी थोड़ी एक हमसाय से लिया हम साय हमसाय मतलब हमसाय मलब आसपड़ोस में जो लोग रहते थे उसी को हमसाय क तो उनसे किताब ली तो पहले इंडिक त्यारी करते थे उनका हुआ सेलेक्शन क्या तो उने अपनी किताब ली तो ती फिजीक इसमें रेफ्रेंश थी याद नहीं बड़ी रेफ्रेंश थी अच्छी इंग्लिश में आपका स्कूल जो था नहीं वहां पर कश्मेरी तालिम च नाइन टेंथ में जो आपकी साइंस की किताब वहां थी शुद्धि उसमें क्या भाषा थी उसमें इंग्लिश थी इस κूल की इंग्लिश जलती जो यहां पर आल इंडिया में जलती हैं किसी का में पास-पड़ोंस में जो लटकी थे उन्ट लड़की थे इसे मादद लेता था इंनसे पूष्टा था तरह कि गाव में ऐसी फैनेंशिल सच्वेशन सब की नहीं है आसाब की नहीं है यह जिनके उन्हें साइसा थी है तो बाकी तो परण करते थी तो मदद करते थी आप पर पी ग्यांकर दॉजड़ ने आया कि देखा है तो मैंने फिर में यही यहीं देखा यकिन तो पांट उसमें लेकिन कैसे पॉचचे आप येकिन मेने मुबायल से देखा माझक मिला मुबायल 12 एक लाश्ट एड़े मिला पिर मनला मेने एक स्टोरी खरीदा कितने का था वह साथ हजार का था तो कहा मिला गाउ में मिलता है कि यह फिर निदेना था तापको बता थ नहीं कि थी राद नहीं बें नहीं है किसके मोगाल पे देखा हो दूसरे के मोगाल पर देखा है उससे में बहुत मैं मैं भी कुछ कर सकता हु उस इंटर्वी में यकीन बैच की बात हो यह बैच खरीद लिया एक महीने मुस्थूरी की फिर 3500 और डाले तो जिस दिन बैच शुरू हुआ तब नहीं खरिद पाए हां तब नहीं खरेद जब दिवाली आ फ़राया उस नहीं सस्ता हो गया है तुम्हें पता था उपर आएगा क्यों को इसे बता है मुझे पता था ना फ्री मुझे पता था लग बग दिवाली पर छुड़कारा मिले यह नहीं क्या मुझें नहीं था इसी दिए आफ की जदेंब नुजब मुझे मुझे पता था मुझे पड़ादे हैां तो आफ से लोग खरिद अ की दिए पार अभ पांटेश्टर इंड जू खरी आप जहेतने वाला क्यों ही हम बडें मुश्च पर ने पंचार को इन्या वाली बागी और भी जो मिलता था वो करता था पहले साथ अजार का मुझा आप जैसे सर में एक रेवलूशन पाइदा किया है मुझे लगता है महगा नहीं मलब पांच-एड मज़ूरी करना पड़ा फिर मालब खरीदा इंटरनेट के लिए मतलब में पर्टिकिलर दिन मज़ूरी जादा था पैसे डालता था मतलब तो कभी डाई सो का अक है मस्बरूरी चलती रहे इंटरनेट के लिए और इ incorporates audio आप तो देखती नहीं हो एक लाई लाई भू मैं हिए अच्पैños रिकॉर्डेट है nagyu आज्डेट उराय ईप्यूंछ प्रटीकुलर मुझे ज्यादा दिक्काता थी पड़ता था निसी ले लिए पता था में प्रिवेशर कॉच्छन पेपर नाजर मारता था उसे पता चलता था कि भाई और वहन मोटिवेट करते थे मालब कभी लब तीन बजे उठना फिर चाज देना जनवरी में जिसे माइन अच्छा तुम इसी पढ़ रहा है तो मजदूरी में रोज नहीं जाते हैं ताब तो मुझदूरी मजदूरी मजदूरी दिन में जाते जब जाते थी मालब ज क्या कमरे के अंदर कि बाहर से बिडिग हम और वहां पर वो खिड़की उपर माते हैं तैनेट वाल पूटी हो गई वह काम करता तो कि काफी तर काम सीख रखे हैं सेव तोड़ना वाल पूटी करना कि अ पर एक बहत बताव मेरा एक सवाल है कि आप जब 11 में आ अगयों 10 मैं आपके 80% है त्यूशन क्यों नहीं पढ़ा त्यूशन मैं इसलिए नहीं पढ़ा मदब पाइसे नहीं थी जैनी क्यों नहीं पढ़ाया बच्चों को ट्यूशन बच्चे तो मुझे क्या पढ़ेगे मौद वहां पर उनके पास पैसे थे बाखर रिसोरस थे अधर ब्रैंड थ थे पिएड शुकालर थे वो ट्यूशन पढ़ा ते आपने कभी कोशिश किया कि चलो ट्यूशन बढ़ा ते या रिग दो बच्चा जमेलिक कोशी नहीं आपको किसी नहीं और पढ़ा रिए नहीं यह पिर बताओ फिर बैच ले लिया फिर क्या हुआ पिर बैच लिया उत स्फीन्यान अधिवाल का घापो दालीनंतितरों की अधियर पलतेते का यह मैं काम करता था ağa OS पर इस अमनें प्लतरों मprus मंतुल14 मेसे आर्देम आदये करता सबस्टा जब गरर में काम करता आधा तो दिन लिवन देखता था को करवा है कि नहीं जाकब नहीं कि करान हम बढ़े ते टाइंस तीन गंटे सो रहे हो कि बोलते हमेशा से कम हो हम बोलते हैं अब फुष्ट इंटर्व्यू है लाइफ में मतलब आप से आप जैसे मुलाकाथ पर टीम तो बता रही थी बहुत इंटर्व्यू दे रहे हो तो कि क के लाश्यू पर नामघोंड को पता चलता है कि तो फिर पढ़ाई चाली हो गई फिर सारे लेक्ट्र देखते थे नहीं से पधिक्स की अंब इस अगर मुझे पटिक्वर्यूर्ड सामीर में मिलता था आयल इंडरेंग में निकाल सकता था कि दूम एक बॉक्सर हो जिसका दोनों हाथ बांद के रिंग में उतार दिया गया है कि लड़ो सर से मार के जीतो ऐसे बच्चे हो तुम हो और क्या सामने एक बंदा है जिसके हाथ में महंगे क्लब्स हैं सारे रिसोर्से तो आपस नहीं है बहुत्ता है हो जी अंची तो मिल जाएगा च्हा सिंढम का फिर आगे क्या हुआ सटेश करते पर किया करता थे प्रेद्च को सब्सकी करता है किमक करता तरह यह जादा नहीं है है क्या तुट्शाल कर था आप जिकानलता क्योंकि हुआ Listening कॉम नियुंक्ति 선생님 नहीं मिलता था क्योंकि मजदूरी नहीं बनाता है मां अधा और गरते हो कुछ इंट्रेस्टिंग बताओ बागी तुमें इस निए यह बताओ जिब यह मजदूरीयां चल ले थी मैं मानता हूं यह बहुत ही इस्ट्रगल है मुश्किल है और सकता हो किसी को मेरा सवाल इंसेंश्टिव लगे पर क्या आपको अपनी जिंदगी में खुशिया नहीं थी कुछी नहीं कभी नहीं नहीं थी नहीं थी केलना कूदना वापन में थोड़ा था बस बागी बन था रागए साथ-अठाट छाब यह पिर क्या हुआ आगे आगे ही सफर रहा और नीड तक नीड के बाद पढ़े होगा नीड के पहले कोई मॉक्टेश्ट दिया था फिजिक सौरा के प्रिजिक थोड़ा दे थी मलब जब नीड का फिर एक महिना उसमें में ने दिय थी तेश्ट दिये थी उतने ज्यादा नह विख़ा आ रही तशी सैसे था उसमें एलाव कभी पायो 99 कभी 612 जा ही में यतने मैं पता रहा हूं इतने में इतने बादा भूर कर पड़ा पर प्रवित कर लों मामें उस दिन के बारे में मैं मुझे बहुत एक्सारिजमेंट ती मलब हो जाएगा नहीं हो जाएगा अब मरे जो अर लोग सबासान बदें हैं उनका इस साल नहीं निकला उन से तोस्टी आ रही था नहीं से मेरे दोस्ट में दोस्ट नहीं थे जहां मजदूर्य जाहते थे वहासं वो दोस्त होंगें क्यूं मनलत मैं ऐसा आद्म Eck視ा नहीं कदूने यह दोस्त करणा ठाओग करिदे मैं तहीं बदा क्योंसे मुझे ते वह दोस्ती नहीं रखता चाहते थी कि उम्रों में बड़े लोग नहीं और पैंसे भी के मामले में बड़े हैं जो त्यारी करते हैं कि ना बुद्र दो लड़किया है वो लड़किया के साथ क्या रे मलब रिलेजन रखें दो उसकी कि अधर गाओं में काफी डिफरेंट्स है कि अधर बहुत रभी कि पेपर वाले दिन बड़े एक्साइटेट थे पेपर वाले बड़े मलब दिमाग में खयाल रहा क्या हूप आए का नहीं हूप आएगा मलब मैंने पेपर में 615 मार्क के थे मलब दो सवाल मलब तीन सवाल ऐ बारे नहीं है वरना वो भी ठीक थे जब मैं की देखा मलब मैं एक्सपेक्ट कर रहा था 615 फिर 601 आई करेक्टेड वाले में कुछ बढ़े क्या मनलब जब करेक्ट अभी आंसर की जब चैलेंज और एक बढ़ा है रिजल्ट तुम्हें कब पता चला जब रिजल्ट मुझे पता चला में उसमों कि काम पर था मालब 20 किलो मिटर दूर गर से कब जब आंसर की रिलीज हुई कि पन रहा है एक्सपेक्ट में कर रहा था फिर चैसे एक आया है कि उसका फिर फिर लें यह काम पर मजदूरी चाली हो गई अभी सारे 500 रुपए पर फिर गए फिर जब रिजल्ट आया उस दौरा मुझे घरवाल ने फोन किया कि आपका सेलेक्शन होआ है और ने बुलाया फ तो किस का इंडेविय आप कर लिया और ममी पापा का वी लिया तो कुछ ब्लगे भी खुशे के फिरमेका सिरी नगर फोस्ट राइम गया था विडिया पीट को निकार के अ ज़िए पासर लोगा वाच्छों से बात है बाद सब्सक्राइब बहुत कम बोल रह भाग जा दर ये इतना ही बोलते है वेशा गई अजी लोग इसको अजह को आज है कि अजा आपि अचिरा गई आपके को जिन बेदर है यह एक और दो यह मेरी पार्व समय तो पर फिर फ्रें गर वह को आपका पढ़ अपर ने कमरा था इसा था को कमरा था चार कमरी थे गर में एक कमरा मेरा था उसमें बढ़ता था लाइट वाइट थी एंटरेने शोली भी ठीक ती कभी को बार जाता था इंटरेनेट टॉप सही हुआ है काफी पिछली कुछ समय में डाउनलोड करके देखते थे वैसे भी आप नहीं मतलब जो लाइव आता था था वह डाउनलोड पर रहता था वही में देखता था डाउनलोड करके देखते नहीं उसी को रिकाडिर को देख लेख लेता है नीर के रिजल्ट के बाद घर गए और घर पर बहुत मीडिया था इंटर्वी देने पड़े फिर उसके बाद एकसाइजमेंट हुआ खुशी इसे मुलाकात हुआ उसने बच्चों को बोला मलब ऐसे भी स्टूडेंट है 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 मार्ट वेट किया उनको आप भी कर सकते हो आपके अंदर इतनी रिसोर से मास्टर हैं आप कर सकते हो अभी मजदूरी नहीं कर रहे हैं कि कि दिन शुटी हुई जब से निकला है कि अब तो कॉलेज जोगे हैं अब तो मुझदूरी बात होगी है कि कॉलेज का फीसिस के किसी ने कुछ बोला अभी तक नहीं अभी तक किसी ने नहीं बोला हम दो कर देंगे हो ठीक है चोड़ी बात है है हम यह उमीद थी मादब जब पिछली बार एक लड़का हुआ था म अब उस समय उसने तुझे बोला आपने बोला उसमय में मझा साब बुछ कर दोगा समय मझा पार्टी में उता वह इसे लिबरेशन करते हैं मझा बड़ी सभी मास्टर थे तुमने वीडियो देखा था वो में वीडियो देखा था इत्ता भी ना करें तो देखार है मेरी जंदगी पर तुम लोगे क्या करके यहां तक आ रहे हो आपका बहुत मलब शुक्रिया ऐसे पालेट फाना फराम करना तुम इसे भी बड़ा कुछ बनाओ के तुमने मेरे स्यादा श्ट्रगल देखें मैंने कुछ नहीं देखा यह जो वीडियो है यह हिला देगा लोको उनको लगता है कि वो जीवन बहुत श्ट्रगल करते हो उनको श्ट्रगल पता नहीं क्या होता है आज तक शाहद इस इं इसे मदद करूँ और अब मैं क्या मदद करूँ तो में पवें तो मैं था यह था दो मैं पहुंचा इन अब एक किसा महूल है अगर पे भी मतब खुशी का महोल है सब लोग आ रहे हैं रिष्टादार कहा रहते हैं विश्टारदू रहते हैं मन्यवड़ा पांच-वाइश्टार में से नहीं कि रिष्टार पिता जी आप गेज हो गई है तब वों काम ने करते हैं कि जो बड़ा बाई है वे करता है कि लख हम दोनों बाइब चला देते हैं अपनी स्टेडी भी कर बाता है इस आफ एक लगत नहीं ना बाइक है ना मोटर साइकल है वह चीजे मेरे पास नहीं मैं क्या कर दूं तुम्हें लिए मुझे जानना है मैं कर दूं मुझे समझ में नहीं आ रहा है मलब लोग बोलते हैं मलब समापको पढ़ना है बहुत बुकुस को जुरह हैं आपको बुकुस मदब जाने दूरा लगते हैं आपको, बुक्स, कॉलेज, हॉस्टेल, फीस, वो सब तो मैं कर दूँगा, उसके सिवह में और क्या करूँ आशके लिए लाइस में और क्या करूँ और क्या गरूँ कि वाद बात करते हैं, क्या कहना चाहोगे बच्चों से, जो कहते हैं कि हम इस्ट्राक्ट हो रहे हैं, इंस्टाग्राम में फसे हैं, बच्चों के लिए ही मेंसेज रहेगी कि महनत करो, महनत आपको मदब उचे मकाम तक हुँचा जा सकता है, मैं 18, मेरी एज 18 है, आगे क्या प्लेन है, आगे ही प्लेन है, MBBS के बाद मेरा प्लेन है, IAS, UPSC त्यारी करोगे, MBBS के बाद करोगे, करो, तुम यह नहीं लगता कि तुम्हें नौकरी करनी चाहिए, घर को हालात सुधार नेकले जल्द से चाहिए, नौकरी भी, UPSC भी साथ में करेगे, जब मज़ूरी औ यहाद में चॉक्लेट, अप्लेट कुछ लाना बद चिक्लिए, मिठाई कौन से फसद है, मैं मिठाई हुद्ना नहीं खा ता घा है, हम तो खा रहे हैं, थोड़े पैसे कमाली है, तो खा रहे हैं, तुम भी कहा हो गया शुरू हो गया है अब काफी तो लगा है अब तो लग रा हो गया तो मुझा समत बदलने वाला विश्वास तो बहुत हो गहा भालों को भी अग्वाल को भी तूंस पेहर की शादी घुब मतब नहीं हो तो नहीं हुई झाल झाल को अधिन है कम इसका मरें किया नहीं था यह यह किन बैसे ने बाद कि अध्यक्यवांक आपका यह में पास नहीं था नहीं वो दूर है ना मुझे वो कुपवारा में रहता है में पलूमा लगभग 80 किलोमेटर होगी आपके उमर कितने लोग है उस गाओं में जैसा कर रहे हैं पढ़ाई नहीं कर रहे हैं अभी तो कोई नहीं है अधि यह मझें पर जो लड़की है वो छोटे हैं अपके बड़े भगई पढ़ा ही नहीं करना चाहते उसने हमें तक किया है फिर जब नहीं जाब मिला तो उसने चोड़ा तो किसमे मेरी बाड़ी बहन इन अन्से तो बोले अपना रेजिव में भी इस देम लोग को है ना उन तो लिए उनका है मन्हागी प्रभड़े करने का कि नहीं है वह नहीं करना चाहते हैं तो क्या काम करना चाहते हैं आपको बड़ा इंट्रेस्टिंग बात बता हूं हमेरे नहीं आप एक गार्ड भी आ है और यूपी पीस्टी का इग्जाम स्टेट एंट्रेंस एक्जाम दिय आपकी है भाई बहन का कैसा रिष्टा है भाई बहन नहीं तो अच्छे हैं उसा सपोर्ट करते थे बाड़ाई जग लेए जखेने हैं जब आप छोटे थे तब किता जी क्या किरते हो ताब यह मुझदूरी भर और अपके दाधाजी में चोड़ा था वह गुजर चिके है पता तो होगा क्या करते थे पता मुझे उसके बार में पता नहीं है ठीक है उमर भई आपने हैं बहुत जाय लड़ाई किया जीवन में कि आपका इस्टगल मेरे समझ से बाहर है कि हम सोच भी नहीं सकते उस बाहरे में कि दिमाग में बसे रोगे तुम अगले बहुत दिनों तक मुझे लग रहा है बस इसलिए अच्छा हुआ नहीं को इंटर्वी नहीं देखा परसेप्शन बना के बैठा होता में बस तो उड़ती उड़ती से वित्ती कहानी आई थी एक बच्चा है निट निकाला है और में इंटिक हैं करता है यही बाता यही ए फिर आप निlaa पने इंट्रप्ल भी तोड़ते थे kita अओ भी करते थे सीजन एपका अभी करना तो आ हम लोग देख लेंगे इस का फस्श्तूर से त।ुमाइन यसाय साथ काम करना शालू करतेां ये डिड़ो के अदर नहीं मुझे चाहिए मुझे क्या बताव लेक्टॉप लेक्षा भाई जल दी से टीम से और नहीं मिले तो मेरा लैप्टॉप दे दोसको पैक करके अभी कि और के लैपटॉब कर देंगे और क्या करें बता हुझ वाइक कभी तुम्हें नाम लिया है इसलिए दो यह लेगे इसे सुरह नहीं है इस अधुमने ब्लेशन और नरे वॉल्म कहा है जो प्रॉब्लम यह न वह कि पदा निया भी बोल ना भी यह बोलो कि कहा जाता है कि सब इक्वल एसा है वैसा नहीं है यार हम सबसे खराब फेस था तिमार आप यह अब यहाँए और काश्मीर की बहा लाग रोग है याट है अभी कल में सब्सक्त कर कर रहा हैं कि कि अब नहीं कि नहीं तो बराबर भारत का बच्चा हर बच्चा बराबर में लिए कोई और नजरीया है नहीं मेरा इसके सिवह ंए मैं कश्मीय कर सकते हूं कि नुक्ति हैं डूं तो बहुत बखरानी बात्ते नहीं है हो थोड़ी लोग सुधरर अब आप बता रहे थे वो जो आये सेलेक्ट हुए आपके हैं वह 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 वी गरिव खानार का था उसको देखके तुम्हें कि तो लगेगा कर सकते हैं तो लोगे वह समय तो पतले लेगा लैपटप दोस्तों के पास है मालब उनके पास है चला लेते हो नहीं मैंने कभी न अब आया नहीं कि इमेल लिखने को बोल दिया किसलिए वह अमर सर्थ के साथ आपको वीडियो काल करना है मुझे आता ही नहीं था तो फिर उसने खुल जिखा अभी करा देते हैं अभी करा देते हैं बुलाई देंगे मिला देंगे अच्छ ने बोला काल मिलोगा में मार्स ममी को पता है नहीं ट्वीट की परिक्षा के बारे में कुछ समझते हैं डॉक्टर बस डॉक्तर बस अब यह और बहुत पता हो उनको पता है अब पड़े लिखिया अच्छी चीजे तुमने इंग्लिश के साथ भी कुट कर लिए जिस तरह के तुम काम करते वहां यह चीज अब आप लोका ने अब इंग्लिश में था हैं अब कर लोका ने थे अलाग है अब हैंधी में अलागा में अब आफ्लाइं तो कोई टैसस तुमने दिया इन जा नहीं को कभी नहीं तो कि मेरे आफिस वालों से मिलों हैं बड़ी खुशी होते लों को बड़ी बड़ी जादा खुशी होगी तुमसे मिलकर कि मुझे भी उसे बहुत खुशी होई मला वो इंटर्वी देखकर कौन से विद्या पीट जाके नहीं जो वो बिहार के लड़की की किसका इंटर्वी देखे थे बताओ थोड़ा सा मैं बत नाम जानता हूं तुम बताओ थोड़ा क्या बोल लेती हुआ यादा जाएगा और वो लड़का है कि लड़की थी मला एक ट्रॉंक है उसके उसी में पड़ता था उस पर वो बैट कर पड़ता था वो लड़का कब दे वही वही लड़का घांगा दान अगांगा मम्मी भी आगी जी सब्सक्रिशन भी देंगे मैं रटका यहां से मेड़्कर पड़ाई के नहीं फोटो नी कि चवरक दो ठीक है चोड़ दो अब से होजागे आम लोग साथ काम करोगे ना तो पृर करसे भी आने लगे यो कि क्या साफना है एक इसन एक है अधे कहा ने हैं जब रह जर्द रहां तो पर किया है भई वहीं ह或者 भाइनेुरे कुछ प्रटेज तक जाना पड़ेगा मुझे हाँ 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 है लेपटॉप तुमने कहा था तो और क्या दियर हो साथ में बैग चलेपटॉप बैगे ते लेपटॉप लेपटॉप चला रहे कैसे सीखोगे तुम अन्हें तब कोई सखाएगा कौन से खाएगा जिसे बोलोगा किसे डाउल होने कि बादे तुमको कोई चीज आइसान में नहीं दूगा भाई तुम्हारी क्वालिफिकेशन ने तो होगा बोलना पड़ेगा काम करना पड़ेगा तुम कुछ और करो तुम कुछ और करो कौंटेंट बनाओ तुम कश्मी काम करो कुछ भी है ना है क्यों तो काम कैमरा बोलता हूँ आज ब्रैंडमेजर कश्मीर का अब तो कांस्लिंग आने वाली है अब वापस जाके मजदूरी नहीं करोगे अब नहीं करोगे ठीक है आज से यह प्रतिक भी आए इनसे बात करोगे और यहां से काम स्टार्ट करोगे कल पर्सों से ठीक है इंशाल्लाह एक तो यह उमर की कहानी और हमें अब यह बहुत काम करना है हम सब को बहुत काम करना है उमर जैसे सोसाइटी में बच्चे हैं और मलब किससे चुपी है देश की यह हालत ऐसे बच्चे हैं और एसे बच्चे लड़ रहे हैं और मोटिवेट कर रहे हम सब को लाइफ में कुछ ब कोई भी अगर बच्चा ये वीडियो देख रहा हो कहीं भी सुन रहा हो उसके आसपास कोई ऐसा बच्चा हो जैसे हालातों में हो पढ़ाई करने कोशिश कर रहा हो तो नीचे हम एक एमेल डाल रहे हैं उस पर आप मेल करें और हमाई टीम आप से कनेट करेगी और मैंने जितन भी बहुत सी प्रॉब्लम है जो हम लों में सॉल्ड नहीं की है बहुत बहुत शुक्रिया वीडियो देखने के लिए धन्यवाद जैहिंद